बड़ी सी प्रोजेक्टर स्क्रीन लगाओ, जोन सी मूवीज़ वगैरह देखनी है अपने वीकेंड वगैरह पे मज़े से एंजॉय करो, अपना खुद का पर्सनल पिक्चर हॉल आपके काम आएगा और आजकल तो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। ये पर्सनल होम एंटरटेनमेंट का सेटअप, खर्चा भी बहुत कम लगेगा इस प्रोजेक्टर स्क्रीन का। मैं पूरा review करूँगा, वीडियो में बहुत सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, वीडियो पूरा देखना, बहुत मज़ा आएगा आज के इस वीडियो में।
B R Tech Films amazing tech videos देखने के लिए आज ही subscribe कीजिए।
स्वागत है BR Tech Films में। शुरू से शुरू करते हैं। पिछले साल से, मतलब एक साल हो गया मैंने कोई प्रोजेक्टर वगैरह नहीं अभी तक review करे, लेकिन मैं बहुत जल्द एक कमाल का प्रोजेक्टर review करने वाला हूँ। अब आपके बहुत सारे सवाल आते हैं प्रोजेक्टर स्क्रीन को लेके। मैंने पिछले साल भी एक प्रोजेक्टर स्क्रीन दिखाई थी, मैंने ये कि नई प्रोजेक्टर स्क्रीन मंगाई है। इसकी जो है ना ये फोल्ड होके आती है, तो इसको स्ट्रेच करके आपको लगाना है। देखो मैंने यहाँ पे सिर्फ यहाँ पे दीवार पे लटका दी थी कील पे, तो उसके बाद में क्या है यहाँ पे देखो निशान दिख रहे हैं, ये बॉक्स बॉक्स से दिख रहे हैं, क्योंकि ये फोल्ड होके आई थी तो इसमें ऑलरेडी जो है क्रीज वगैरह पड़ गई है, निशान पड़ चुके हैं। तो इसका इलाज ये है कि कंपनी ये कहती है कि जब आप इसको लगा दोगे तो धीरे धीरे ये गायब हो जाते हैं निशान। तो वो पहले भी मैंने प्रोजेक्टर स्क्रीन लगाई थी और हाँ थोड़े बहुत गायब हो जाते हैं, बिल्कुल पूरी तरह गायब नहीं होते। मैंने इसको जब थोड़ा सा खींच के लगाया और क्योंकि इसमें चारों तरफ छेद दे रखे हैं तो मैंने कील से इसको अच्छे से लगा दिया है। ये दोनों तरफ से वाइट है, किसी भी तरफ से यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसमें लिखा हुआ है फ्रंट साइड कौन सी है, तो इसकी क्लैरिटी इतनी आ जाती है, मतलब इस तरह से निशान कम दिखते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने प्रोजेक्टर को यहाँ पे प्रोजेक्ट किया, प्रोजेक्टर बाद में दिखाऊंगा, बताऊंगा प्रोजेक्टर के बारे में, सब्र रखना, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे जैसे मैंने प्रोजेक्टर को यहाँ पे प्रोजेक्ट किया है तो यहाँ पे देखो कुछ इस तरह से डिस्प्ले मिल रहा है। एक हवा है मैंने तो स्क्रीन से बाहर निकल रहा है, तो प्रोजेक्टर को थोड़ा सा क्लोज में लेके आऊँगा अभी थोड़ी देर में, ताकि मैं स्क्रीन में इसे फिट कर सकूँ। तो यहाँ पे देखो डिस्प्ले भी थोड़ा सा बाहर निकल रहा है, प्रोजेक्टर को मैंने अब पास कर दिया है तो पूरा इसमें फिट हो चुका है, क्योंकि प्रोजेक्टर को हमें एडजस्ट करना होता है। और क्लैरिटी आप यहाँ पे देख सकते हो। और ये जो प्रोजेक्टर मैं यूज़ कर रहा हूँ ना, प्रोजेक्टर स्क्रीन जो मैंने आपको दिखाई है, स्क्रीन की कीमत है बारह सौ से पंद्रह सौ रुपये के आसपास। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा अगर आपको खरीदना है तो। प्रोजेक्टर मैं कौन सा यूज़ कर रहा हूँ वो भी आपको बताऊंगा। और प्रोजेक्टर में यहाँ पे कोई बहुत महंगे प्रोजेक्टर यूज़ नहीं कर रहा, वही पुराने प्रोजेक्टर जो मेरे पे पड़े हैं वो दस बारह हज़ार वाले, उन्हीं को यूज़ कर रहा हूँ। और अगर आप देखो प्रोजेक्टर लेने का सोच रहे हो इसी प्राइस में दस बारह हज़ार में, और आपको एक डिसेंट सी क्वालिटी चाहिए, डिसेंट का मतलब है कि मतलब बहुत तगड़ी क्वालिटी तो नहीं मिल पाएगी जैसे टीवी में मिलती है, और प्रोजेक्टर अंधेरे में ही अच्छा डिस्प्ले देते हैं, इस तरह की क्लैरिटी आपको मिल जाएगी। ये क्लैरिटी आप जो देख रहे हो ये कैमरे की नज़र से देख रहे हो, इससे थोड़ी सी बेहतर ही मिलती है, कैमरे में उतना अच्छा क्लियरली कैप्चर नहीं हो पाता है। और यहाँ पे मैंने दिन की रोशनी में क्लियर कैप्चर करने की कोशिश करी, क्योंकि इसी समय मुझे वक्त मिला था इस वीडियो को बनाने का। तो यहाँ पे मैं आपको एक एच डी सैंपल दिखाता हूँ। अगर आप मूवीज़ वगैरह देखोगे ना, अच्छी एच डी मूवीज़, तो किस तरह का आपको डिस्प्ले मिलेगा। तो ये देखो डिस्प्ले इस तरह का मिलेगा, बहुत हल्की सी लाइट में, बिल्कुल अंधेरा होगा तो बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। और मैं एक क्लोजअप क्लियरिटी आपको दिखाता हूँ, उससे आपको और अच्छा अंदाज़ा हो जाएगा कि कितना क्लियर यहाँ पे विजिबिलिटी है। तो ये वाला सैंपल आप देखो, इसमें कलर्स आप देखो, ये आपको दस से बारह हज़ार रुपये के प्रोजेक्टर्स में इस तरह की क्लैरिटी मिल जाएगी। और जो तीन चार प्रोजेक्टर मैं आपको आज सजेस्ट करने वाला हूँ उनमें इसी तरह की क्लैरिटी मिलेगी।
तो मैंने तीन से चार प्रोजेक्टर की लिस्ट बनाई है जो आप 10 से बारह हज़ार रुपये की प्राइस में फ़िलहाल ले सकते हो और अच्छे चल जाते हैं। पिछले एक दो साल से मैं जितने ही प्रोजेक्टर यूज़ कर रहा हूँ किसी तरह की कोई तकलीफ तो आई नहीं। ये वाला जो प्रोजेक्टर इस समय चल रहा है ये ई गेट का के नाइन प्रोजेक्टर है। ई गेट का के नाइन प्रोजेक्टर तकरीबन दो साल पहले मैंने review किया था, अभी तक बढ़िया चल रहा है। लेकिन इसमें बेसिक वर्जन आप लो, एंड्रॉयड वाला लोगे ठीक है, लेकिन एंड्रॉयड वर्जन थोड़ा सा पुराना मिलता है, बेसिक वर्जन लो। तो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में तीन से चार प्रोजेक्टर के लिंक्स दिए हैं जिसमें आपको इस तरह की क्लैरिटी मिल जाएगी। और ये प्रोजेक्टर स्क्रीन ज़रूरी नहीं है कि आपको ये प्रोजेक्टर स्क्रीन लेनी है, अगर आपके घर की दीवार वाइट है तो भी आपको इसी तरह की क्लैरिटी मिल जाएगी। पर यह है कि प्रोजेक्टर स्क्रीन से थोड़ा सा मतलब यह है कि जैसे बॉर्डर्स वगैरह ब्लैक मिल जाते हैं तो थोड़ा सा प्रोफेशनल लगता है। जो प्रोजेक्टर मेरा इस समय चल रहा है वो ये वाला प्रोजेक्टर है, ऊपर वाला ई गेट का के नाइन, दो साल से यूज़ कर रहा हूँ। इससे थोड़ी सी बेहतर क्लैरिटी मिल जाती है। इससे नीचे जो रखा हुआ है प्रोजेक्टर वो वाला, यानी कि टी एट प्रोजेक्टर जो नीचे रखा है सफ़ेद वाला, लेकिन वो प्रोजेक्टर फ़िलहाल में अवेलेबल नहीं है। अब फिलहाल में प्रोजेक्टर आपको लेना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, वीडियो का डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक करो। और एक कम, काम की बात मैं आपको बता रहा हूँ, इसके अलावा अगर आप Instagram पे हो तो Instagram पे BR Tech Films मुझे वहाँ पे फॉलो कर लो, क्योंकि एक नया प्रोजेक्टर भी अभी लॉन्च होने वाला है और पिछले एक साल से मैंने किसी प्रोजेक्टर का review नहीं किया है। वो प्रोजेक्टर मेरे पास में आने वाला है, उस प्रोजेक्टर का review मैं इस महीने के आखिरी में करूंगा या फिर अगले महीने के पहले हफ्ते के आसपास मैं उस प्रोजेक्टर का भी review लेके आने वाला हूं। वो प्रोजेक्टर कम दाम में है, मतलब इससे भी कम दाम में है, वो अभी मैं ज़्यादा चीज़ें आपको नहीं बता सकता। वो एक नई चीज़ है और काफ़ी कमाल का प्रोजेक्टर वो होने वाला है। तो जैसे ही मेरे पास में आता है मैं उसका टेस्ट वगैरह करूँगा और उसके बाद जैसे ही वो लॉन्च हो जाएगा, अवेलेबल हो जाएगा, मैं उसका review आप लोगों के लिए लेके आ जाऊँगा। तो फिलहाल में मैंने आपको आज जो प्रोजेक्टर स्क्रीन दिखाई है, आप लोगों के जो सवाल थे कि प्रोजेक्टर स्क्रीन कौन सी ली जाए, बेसिक यूज़ के लिए आप वो वाली प्रोजेक्टर स्क्रीन ले सकते हैं जो मैंने आज आपको दिखाई है। अलग अलग स्क्रीन साइज़ में मिलती है ये प्रोजेक्टर स्क्रीन। और इसके अलावा वैसे मैंने आपको एक वीडियो पहले भी बना के दिया जिसमें मैंने आपको दिखाया कि ग्रे कलर की वॉल पे किस तरह की क्लैरिटी आती है, वो वीडियो चैनल पे है, चेकआउट कर लेना। और अगर 10 से बारह हज़ार रुपये की प्राइस में कोई प्रोजेक्टर लेने का सोच रहे हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने कुछ लिंक्स दिए हैं जो कि रिकमेंडेड प्रोजेक्टर्स हैं, इस प्राइस रेंज में आपको इस तरह की क्लैरिटी मिल जाएगी। तो Instagram पे फॉलो ज़रूर कर लेना और इस वीडियो को लाइक करे बिना मत जाना, और कमेंट में कोई सवाल है तो पूछ लेना। अगले वीडियो में मिलता हूँ कुछ और कमाल के गैजेट्स के साथ में।